नमस्कार दोस्तों, आप सभी का geeta ladies tailor में स्वागत है। जिन लोगों ने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब और लाइक नहीं किया, प्लीज़ सब्सक्राइब करें और लाइक करें। और जिन लोगों ने पहले से सब सब्सक्राइब और लाइक किया उनका तहे दिल से शुक्रिया और धन्यवाद है दोस्तों। हाँ दोस्तों, आज हम sleeves की कटिंग बताएंगे, वो भी डायरेक्ट कपड़े पे कैसे किया जाता है। जो बिगनर हो गए उनको भी इजीली आ जाएगा, पेपर पे कटिंग नहीं किया तो भी चलेगा, डायरेक्ट कपड़े पे कर सकते हो। तो यहाँ पे कैंची और चौक और यहाँ पे मेजर टेप ले लेना है और यहाँ पे एक स्केल ले लेनी है। ओके, अभी इसे हम थोड़ा साइड कर लेती हूँ और ब्लाउज लेते हैं। नाप कैसे लिया जाता है वो बताते हैं। तो यहाँ पर ब्लाउज लेना है, कभी भी sleeves की कटिंग कर रही है तो पहले हमें क्या करना है, ब्लाउज का नाप लेना है, यानी sleeves का नाप कैसे लिया जाता है। छोटी sleeves हो या बड़ी हो तो सेम ही नाप होता है, खाली लेंथ खाली देखना पड़ता है, किसी की कम होती है किसी की छोटी होती है। अभी यहाँ पे sleeves को बराबर रख लेना है अच्छी तरह से, आप देख सकते हो इस तरीके से। जो भी कौन सा भी साइज का आप कटिंग कर रहे हो सेम ऐसे ही हमें नाप लेना है, इसमें कुछ नया नाप हमें लेना नहीं है। कौन से भी साइज का आप सिल रहे हो या कटिंग कर रहे हो वो बता रही हूँ मैं, ऐसा नहीं कि अभी जो साइज की मैं बता रही हूँ तो आपने वही करना है। अभी मेरे पास तो ये साइज आपके पास नहीं तो आपके यदि फोर्टी होगी या थर्टी एट होगा या हैवी साइज होगी नहीं फिफ्टी फाइव होगा, जो होगा वगैरह वगैरह, तो यही नाप से हमें कटिंग करनी है। प्लस ब्लाउज लेना है, जो नाप निकलता है उससे हमें यहाँ पे कटिंग करनी है। अभी यहाँ पे जो नाप हमने लिया है, अभी यहाँ पे हम देख सकते हैं, यहाँ पे जो सिलाई दिख रही है, सिलाई पे हमें ऐसे मेजरमेंट रख लेना है। अभी ये होगी दस, देख सकते हो यहाँ पे कपड़ा थोड़ा भी खींचना नहीं है, जैसे वैसे कपड़ा रखना है। लेंथ हमारी है दस की। अभी ये लॉन्ग वाली स्लीव है, इसकी इसकी जो लेंथ होगी वही लेनी है, एक्स्ट्रा लेंथ लेनी नहीं। यदि आप कस्टमर का सिल रहे हो उनको दस होगा तो उनको ग्यारह चाहिए या बारह चाहिए तो आप लेंथ बढ़ा सकते हो, जो होगी वही हमें यहाँ पे लेनी है। अभी यहाँ पे गोलाई, ये लेंथ कहा जाता है, अभी इसे गोलाई कहा जाता है। अभी ये गोलाई कितनी है, पाँच है, आप देख सकते हो। इस तरीके से हमें ये लेंथ गिननी है, गोलाई और लेंथ। अभी आर्मोल कैसे गिना जाता है वो बताते हैं। बहुत सारे की प्रॉब्लम होती है कि जब आर्मोल जब हम गिनते हैं तो ऐसे रख देते, ये गलत बात है। तो इस तरीके से हमें आर्मोल गिनना नहीं है, बहुत ही गलत, यानी बहुत ही गलत होता है ये। ऐसे गिनने जाओगे तो आर्मोल का शेप बहुत ही बड़ा हो जाएगा और यहाँ पे जब हम ब्लाउज पहनेंगे तो यहाँ पे फुगा आ जाएगा और sleeves में यहाँ पे इस साइड में फिटिंग परफेक्ट आती नहीं है। तो बहुत ही इजी तरीका, यानी मेरा खुद का तरीका मैं बताऊंगी आपको। ये तरीके से आप कटिंग करोगे तो आपकी जो sleeves एकदम परफेक्ट आएगी, थोड़ी भी यहाँ पे करली वगैरह होगी नहीं। और जहाँ से ये सिलाई दिख रही है यहाँ से हमें और यहाँ से इसे स्ट्रेट लेना है। मैं स्केल बता देती हूँ, यानी थोड़ा सा हल्का सा देख सकते हो, ये वाली जो कटिंग है इसे हमें ऐसे रखना है।
स्केल को नहीं रखना है, मैं आपको बता रही हूँ, नहीं तो आप बोलोगे स्केल भी रख लोगे, है ना। तो इसको हमें ये देखना, एकदम स्ट्रेट लाइन देख लेनी है। ओके, तो इसी तरीके इसको स्केल को साइड कर लेती हूँ और जितना है उतना हमें यहाँ पे देखना है। अभी ये कितनी है हमारी आर्मोल, साढ़े छः, आप देख सकते हो साढ़े छः। स्ट्रेट में रखना, इसे हमें करना। अभी ये दोगे साढ़े छः था, ये कितना है आठ हो गया है ना, तो ये गलत है। इसे हमें जे आप यदि ड्रेस की भी कटिंग करते होगे sleeves की, तो इसको भी ऐसे ही नाप लेना है, और blouse भी की करते होगे इसको भी ऐसे। ड्रेस और blouse की सेम ही कटिंग होती है, sleeves की बता रही हूँ, और बाकी का पार्ट तो अलग अलग होता है। अभी हमारा आर्मोल होगा साढ़े छः, आप देख सकते हो यहाँ पे मैंने बता दिया है आपको, यहाँ पे लिया है साढ़े छः तक आ चुका है ये। अभी कटिंग कैसे किया जाता है वो भी कपड़े पे बता देते हैं। अब यहाँ पे हमने ब्लाउज पीस लेना है, यानी कपड़ा। अब इस साइड हमारा sleeves होता है, बाकी के साइड में पार्ट होते हैं, कटोरी या प्रिंस कट जो होगा वगैरह वगैरह। तो यहाँ पे डायरेक्ट मैं कपड़े पे बता रही हूँ। अभी यहाँ पे जो देख रहे हैं ये वाली बंद घड़ी हमारे पास रखनी चाहिए, यानी चार घड़ी में हमें इसे रखनी चाहिए। देख सकते हो ये एक घड़ी होती है और ये दूसरी घड़ी। और कपड़े को कभी भी अस्त्री कर लेना है। पहले इसे बंद घड़ी हमारे पास रखनी है और पहले कभी भी स्ट्रेट लाइन कर लेनी है स्केल के मार्फत से, इस तरीके से। ओके, अभी लेंथ हमारी दस थी तो एक इंच में बढ़ा देती हूँ, यानी कि ग्यारह। इसको हमें ऐसे रख लेना है, देख सकते हो इस तरीके से। तो यहाँ पे भी मैं पहले बॉक्स तैयार कर लेती हूँ। ये लॉन्ग वाली sleeves में इसके साथ बता रही हूँ आपको, छोटी वाली भी बता दूंगी इसमें ही कैसे किया जाता है। अभी ये बॉक्स हो गया है sleeves का। अभी दस हमारी लेंथ थी तो एक इंच मैंने बढ़ा दी, यानी कि ग्यारह। एक बार एक चेक कर लेते हैं, एक ग्यारह। ओके, और यहाँ पे फोल्ड में हो जाएगा हमारा एक इंच, यानी यहाँ पे थोड़ा सिलाई जाएगा और यहाँ पे थोड़ा सिलाई जाएगा इस तरीके से। ओके, अभी यहाँ पे हमारी कितनी थी मैं एक बार और रिपीट करना चाहूंगी आपको, कंफ्यूजन ना हो। तो जो हमारी लेंथ गोलाई कितनी हमारी थी, पाँच थी, तो यहाँ पे हम लेंगे छः, एक इंच बढ़ाएंगे छः सिलाई के साथ। ओके, ये हमारी पाँच थी, ये मेन फिटिंग हमारी होती है ये वाली। और यहाँ पे एक इंच या डेढ़ इंच जो होगा आप यहाँ पे बढ़ा सकते हो। तो यहाँ पे मैं एक इंच बढ़ा देती हूँ। अभी हमारी आर्मोल कितनी थी एक बार और चेक कर लेती हूँ। मैं कभी भी कटिंग कर लेती हूँ तो डबल बार कर लेती हूँ क्योंकि कंफ्यूजन ना हो और गलत ना हो। तो यहाँ पे हमारी आर्मोल साढ़े छः थी, तो अभी ये साढ़े छः था, मैं आपको यहाँ पे बता रही हूँ, सॉरी साढ़े छः। तो यहाँ पे हमने ढाई इंच प्लस करना है। ओके, अभी छः सात आठ और ये नौ। अभी ये नौ आ गया तो मैं आपको एक बताऊंगी अभी ये कौन से साइज का ब्लाउज है।
एक दूसरा भी एक तरीका इसके साथ ही बताऊंगी। तो ये नौ यानी छत्तीस साइज का ये ब्लाउज है, आप देख सकते हो। तो यहाँ पे जितना ये नौ आ गया, कभी आपके पास कस्टमर होगा तो आपने चेस्ट का नाप गिन लेना है, जो चेस्ट का नाप हो वो आर्मोल आप यहाँ पे निकाल सकते हो। ये भी एक दूसरा तरीका मैं बता दूँ, कभी हमारे यहाँ पे कस्टमर आते हैं तो उनके पास परफेक्ट ब्लाउज का नाप नहीं होता है, तो हमें ब्लाउज की कटिंग कैसे की जाती है वो मालूम नहीं होता है। तो आपने क्या करना है, बहुत ही ईजी तरीका मैं आपको बताऊंगी। चेस्ट का नाप ले लेना है और कमर का नाप लेना है और sleeves का नाप लेना है, खाली लेंथ लेना है बस। इससे ये आर्मोल इजीली निकल जाता है। अभी sleeves का नाप चेस्ट के नाप से ये आर्मोल का भी नाप परफेक्ट हो जाता है। अभी आप देख सकते हो जितना चेस्ट था उतना ही ले लेना, नौ, यहाँ पे हमें बढ़ाना कुछ नहीं है। इस तरीके से मैं आपको बता रही हूँ, कौन से भी साइज का आप इजीली blouse cutting कर सकते हो। अभी यहाँ पे आर्मोल हमें लेना है, तो आर्मोल यहाँ पे मैं नौ ले लेती हूँ इस तरीके से। ओके, अभी यहाँ पे हमने ढाई इंच नीचे उतर लेना है, ऊपर से ढाई इंच नीचे उतरना है इस तरीके से। ओके, अभी यहाँ पे डेढ़ इंच हमारी ये होगी और इसे हमें यहाँ से करना है मेन सिलाई फिटिंग, और ये हमारी मार्जिन। अभी आपको समझ में आ ही गया होगा, ये हमारी मार्जिन है। आप डेढ़ एक इंच भी ले सकते हो, मैं स्केल के नाप से ले लिया हुआ है। परफेक्ट। अभी यहाँ पे एक इंच ऐसे रखना है, यानी डायरेक्ट यहाँ पे कोने में जाना नहीं। कोने में यदि जाओगे तो जब हम ब्लाउज पहनते हो यहाँ पे चुन चुन आती है, वो अच्छा दिखता नहीं, एकदम परफेक्ट आना चाहिए, तो इसलिए यहाँ पे एक इंच ले सकते हो। अभी यहाँ पे हमें क्या करना है अभी आपको बताऊंगी। अभी इसको यहाँ से लेके बीच का सेंटर निकाल लेना है। नहीं समझ में आया तो कोई बात नहीं, इसको हमें ऐसे कर लेना है। देख सकते हो ये वाला बीच का सेंट्रल, इसको हमें स्केल के मार्फत से इसको ऐसे कर लेते हैं, यानी अच्छी तरह से सेंट्रल आ जाता है। अभी इसे हमें हल्के से थोड़ा कपड़ा मैं खिसका लेती हूँ। अभी यहाँ से हल्के से हमें राउंड लेना है। देख सकते हो मैं बता रही हूँ, इसको यहाँ से ऐसे राउंड लेना है और इसको यहाँ से ऐसे गोल कर लेना है। कितनी बढ़िया से हमारी sleeves की कटिंग हो जाती है, एकदम शॉर्टकट तरीका है। इसमें कुछ जो बिगनर हो गए, जो पढ़े लिखे नहीं हो गए, वो भी इजीली कर सकते हो। सिर्फ आर्मोल हमें देखना है, जो होगा आर्मोल लेना है, उसमें सिर्फ यानी सिर्फ ढाई इंच प्लस करना है और जितना आर्मोल है उतने यहाँ पे लाइन लेनी है और यहाँ पे ढाई इंच नीचे उतर जाना है। जो बड़ी होगी तो उनके तीन लेना है, बस ढाई और तीन में ही खेलना है, ज़्यादा आगे पीछे करना नहीं, तभी हमारी जो स्लीव एकदम परफेक्ट आ जाती है। ये देख सकते हो अभी यहाँ पे ये फोल्ड होता है, एकदम इजी तरीका है। अभी मैं आपको इसकी कटिंग करके बता देती हूँ।
मेरी कैंची की धार चली गई है दोस्तों, अभी करनी पड़ेगी, बहुत सारी कटिंग हो चुकी है। अभी यहाँ पे इसे ले लेना है एकदम। हाँ दोस्तों, वीडियो आपको ये कैसे लगा तो हमें कमेंट करके ज़रूर बताना है। यदि आपको कटिंग का बहुत कंटाला आता होगा या समझ में नहीं आता होगा, सिलाई अच्छी आती है, आप सभी को मालूम है हमारी कटिंग है Geeta ladies tailor cutting. जो वीडियो आप देख रहे हो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दिया है, वेबसाइट का नाम है लैपोज, वहाँ से आप ऑनलाइन परचेज कर सकते हो। सबसे सस्ती है और सबसे अच्छी है, फिटिंग एक नंबर। अभी यहाँ पे हमें क्या करना है, हल्का सा नॉचेस लगा लेना है। ओके, अभी यहाँ से इसको ओपन कर लेते हैं। अभी ये दो sleeves हो चुकी है। अभी यहाँ पे हमें अभी ये आगे का पार्ट हो जाता है, अभी आप पीछे का पार्ट, अभी आगे का पार्ट से हमें कट करना है, तो इसको मैं वो भी बता देती हूँ आपको। अभी जहाँ पे ये लिया हुआ है एरो, यानी फिटिंग का जो सॉरी फिटिंग जो होती है हमारी, वहाँ से इसको हमें हल्के से कैरी का शेप देना है, थोड़ा ही देना, ज़्यादा नहीं देना है दोस्तों। हल्के से राउंड में हमें इसे यहाँ तक टच करना है, देख सकते हो इस तरीके से, ज़्यादा नहीं देना, हल्का सा शेप देना है, तब ये परफेक्ट आ ही जाता है। अब मैं आपको लेके बता देती हूँ। एकदम बढ़िया सा हमारे ये ब्लाउज की sleeves cutting हो चुकी है। अभी इसके साथ ही मैं आपको बताऊंगी, अभी इसको अभी बड़ा तो हो गया, बड़ा sleeves हो या छोटा sleeves हो, इसमें कुछ फर्क नहीं होता है, सिर्फ इसकी लेंथ का ही फर्क होता है। जो दिख रहा है ये लेंथ होती है वो इसमें फर्क होता है। सेम गोलाई भी सेम वही होती है, उसमें एक इंच बढ़ाना होता है, और आर्मोल होता है उसको भी सेम वही होता है, ढाई इंच बढ़ाना पड़ता है, बस यही होती है बड़ी sleeves करो या छोटी sleeves. तो ये कटिंग आपको हमारी कैसी लगी तो हमें कमेंट करके ज़रूर बताना है, और नई नई आपको टिप्स देखनी होगी तो कमेंट करना है, वो टाइप के मैं वीडियो आपको बताती जाऊंगी और हमें बताना है। नए होगे चैनल पे तो लाइक करें, शेयर करो, सब्सक्राइब करना ना भूलें अपने Geeta ladies tailor को।